संजय जायसवाल ने सवाल तो सही पूछा कि आखिर बिहार के विश्वविद्यालयों में इतना लेट सेशन क्यों होता है और तीन साल की डिग्री छह साल में क्यों मिलती है, लेकिन इसके बाद फिर से भाजपा और जदयू का विवाद चरम सीमा पर पहुंच गया है और बार-बार हमको यही लगता है कि जो महाराष्ट्र में हो रहा है वो बिहार में भी हो जाएगा। संजय जायसवाल बेतिया गए थे और बेतिया में संजय जायसवाल ने हंसते हुए कहा कि देखिए बिहार में तीन साल का सेशन छह साल में होता है और इसके लिए सीधा-सीधा संजय जायसवाल ने बिहार की सरकार यानी कि नीतीश कुमार पर टारगेट किया और साफ-साफ कहा कि ये लोग सेशन क्यों नहीं टाइमली करवा रहे हैं। सवाल तो बिल्कुल सही है संजय जायसवाल जी का। संजय जायसवाल का मतलब ये था कि आखिर बिहार के बच्चे क्यों इस परेशानी का सामना कर रहे हैं कि जो सेशन तीन साल में हो जाना चाहिए वो सेशन छह साल में होता है। और इसके बाद बवाल मच गया। बवाल ऐसा मचा कि देखिए जो जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं उपेंद्र कुशवाहा, वो कह रहे हैं कि हमको तो हंसी आ रहा है संजय जायसवाल का बात सुनकर। और उसके बाद उपेंद्र कुशवाहा ये कहते हैं कि बताइए कि विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है, विश्वविद्यालय का सर्वेसर्वा कौन होता है, और बिहार के विश्वविद्यालय के सर्वेसर्वा या किसी भी राज्य के विश्वविद्यालय के सर्वेसर्वा होते हैं वहां के राज्यपाल। मतलब कि यहां के विश्वविद्यालय के सर्वेसर्वा है फागू चौहान, और इसका मतलब संजय जायसवाल सीधा सीधा फागू चौहान पर सवाल उठा रहे हैं। और इसके बाद उपेंद्र कुशवाहा कहते हैं कि एक बात बताइए कि कुलाधिपति यानी कि बिहार के राज्यपाल को कौन बैठाया है इस सीट पर, मतलब कि केंद्र सरकार, और केंद्र में किसकी सरकार है, मतलब कि नरेंद्र मोदी। और इसका मतलब संजय जायसवाल नरेंद्र मोदी पर सवाल उठा रहे हैं, वो नीतीश कुमार से सवाल पूछने के अधिकारी हैं ही नहीं, क्योंकि देखिए विश्वविद्यालय का जो भी कामकाज होता है उसके सर्वे सर्वा होते हैं वो राज्यपाल होते हैं, और राज्यपाल को बैठाने वाला व्यक्ति है नरेंद्र मोदी। और संजय जायसवाल ने जब यह सवाल पूछा कि बिहार में लेट सेशन क्यों हो रहा है, तो जदयू ने सीधा सीधा पूरा जो गेम है वो पलट दिया है और कहा है कि इसकी जिम्मेदार भाजपा है। विवाद यहीं नहीं रुका। नीरज कुमार को आप जानते होंगे, नीरज कुमार ने आकर कहा है कि संजय जायसवाल तो खुद ही ग्रेजुएशन किए हुए हैं, तो उनको तो पता होगा ही कि एक विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है, विश्वविद्यालय का सर्वेसर्वा कौन होता है। और अगर संजय जायसवाल को यह मालूम नहीं है तो उनको इस बात की जानकारी रखनी चाहिए कि विश्वविद्यालय का सर्वेसर्वा अगर राज्यपाल होते हैं तो यह राज्यपाल की गलती है, ना कि सरकार की। आप समझिएगा इस बात को, यह बिहार का सबसे बड़ा इशू है कि किसी भी छात्र को सही समय पर डिग्री नहीं मिलती है, कोई भी परीक्षा सही समय पर नहीं होता है। और संजय जायसवाल ने सवाल तो सही पूछा, लेकिन इसमें वो खुद ही फंस गए, क्योंकि राज्यपाल विश्वविद्यालय के सर्वे सर्वा होते हैं और इस लिहाज से राज्यपाल ही सब काम देखते हैं और राज्यपाल को यह सुनिश्चित करना होता है कि विश्वविद्यालय का सब कुछ ठीक ठाक से चले। और अगर ऐसा बिहार के विश्वविद्यालय में हो रहा है कि तीन साल का डिग्री छह साल में मिल रहा है, तो इसके पूरे के पूरे जिम्मेदार राज्यपाल हैं, और राज्यपाल यानी कि भाजपा ने उनको बिठाया है, तो एक तरह से जिम्मेदार भाजपा वाले हैं।
जदयू लगातार आप देखेंगे कि भाजपा को जवाब देने से चूकती नहीं है। संजय जायसवाल ने जबकि पिछले दिनों यह कहा कि अग्निवीर योजना में बिहार की प्रशासन मुस्तैद नहीं थी, तो झट से आए लल्लन सिंह और लल्लन सिंह ने कहा कि हम गोली थोड़ी चलवा देते, मतलब कि जदयू ने वहां अपना स्टैंड पूरा क्लियर कर दिया और कहा कि छात्रों को मारा नहीं जा सकता था और उन्होंने कहा कि आपको इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। उस वक्त भी उपेंद्र कुशवाहा ने कहा था कि संजय जायसवाल बहुत बोलते हैं, हम लोग उनको इग्नोर करते हैं और अभी अभी का जो विवाद हुआ है लेट सेशन को लेकर, संजय जायसवाल के सवाल से तो बिहार के सारे छात्र खुश होंगे, लेकिन वहीं जदयू ने पलटवार करते हुए यह कह दिया कि भाजपा वालों की यह गलती है और भाजपा के राज्यपाल इस बात को चेक नहीं कर पा रहे हैं कि विश्वविद्यालय में सही तरीके से क्यों नहीं सेशन चल रहा है और इसको लेकर अब फिर से बिहार की राजनीति गर्म हो गई है। महाराष्ट्र वाला सीन जब आप याद करेंगे, कभी-कभी लगता है कि भाजपा भी ऐसे ही सत्ता का हस्तांतरण कर देगी बिहार में भी और नीतीश कुमार को अपना कुर्सी गंवाना पड़ेगा। जिस तरीके से ये दोनों पार्टियां सत्ता में एक साथ तो हैं, लेकिन इनका मत एक वक्त एक वक्त एक साथ कभी नहीं होता है, उसको देखकर यह लगता है कि कुछ ना कुछ कभी भी खेला हो सकता है। बाकी संजय जायसवाल का सवाल बिहार के उन सारे छात्रों के भविष्य का सवाल है जो लोग बिहार के विश्वविद्यालय से पढ़ रहे हैं, इस पर सरकार को बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। बाकी इस खबर से संबंधित कोई जानकारी आएगी तो आपको हम देंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।